हेलो फ्रेंड्स तो आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में और आपके अपने किचन में। तो आज की हमारी delicious recipe palak paneer rice होने वाली है। इसके साथ ही हम आलू का रायता बनाएँगे, जो कि बहुत ही क्विक, इजी और हेल्दी रेसिपी है। दोनों ही रेसिपी तो इसे बहुत ही जल्दी बन जाएगा। तो बिल्कुल वीडियो टिल एंड एंड तक देखिएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे palak लिया है, जिसे कि अच्छे से धो के मैंने साफ़ करके रखा है और थोड़े से सूखे मसालों को लिया है, जीरा, तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दो सूखे लाल मिर्च, काजू। आप यहाँ पे दालचीनी का भी यूज कर सकते हैं। और थोड़े से paneer है, जिसे कि मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट करके फ्राई कर लिया। थोड़े से प्याज है, तीन हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट है, टमाटर है। और यहाँ पर मैंने लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस को लिया है, जिसे कि 20 मिनट मैंने धो के सोक करने के लिए रखा है। आप कोई भी राइस से बना सकते हैं, नॉर्मली जिसे आप बनाते हैं उससे भी बना सकते हैं। मैं सजेस्ट करूँगी आप इससे बनाएंगे तो ये खुशबूदार और बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कुकर रखी हूँ, उसके बाद यहाँ पे दो चम्मच घी डालेंगे। जब भी आप Palak Paneer ये राइस बनाइए तो इसे घी में ही बनाइए, तो ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो palak को मैंने ना ब्लेंड कर लिया है। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा उबाल के भी ब्लेंड कर सकते हैं। तो वैसे में होता है क्या कि कलर चेंज हो जाता है, तो आप ऐसे ही इसे ब्लेंड कर लिया कीजिए। तो अब जब घी गर्म हो जाए तो सारे सूखे मसाले को ऐड कर देंगे। उसके बाद इसमें काजू डाल के थोड़ा सा हम इसे काजू को ना फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ा सा इसे आपको फ्राई करने में बहुत ही कम समय लगेगा। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे वन पिंच हींग भी डाला है। तो काजू यहाँ पे फ्राई हो चुके हैं। तब यहाँ पे आप प्याज को डालेंगे। प्याज को डाल के थोड़ा सा आप चलाएंगे। उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट भी साथ ही ऐड कर देंगे इसमें। और यहाँ पे फ्लेम आप बिल्कुल लो टू मीडियम ही रखिएगा। अब इसमें हम palak भी ऐड कर देंगे। आप मिर्ची की क्वांटिटी अपनी जैसे आप खाते हैं ती, तीखा उसके अनुसार घटा बढ़ा भी सकते हैं। और टमाटर को भी मैंने लिया है, यहाँ पे एक टमाटर को डाला। अगर टमाटर नहीं पसंद हो ना तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। Palak में बहुत से लोग टमाटर खाना पसंद नहीं करते, तो इसे आप स्किप कीजिएगा। थोड़ा सा नमक यहाँ पे मैंने डाला है। उसके बाद जो palak को मैंने ब्लेंड किया था ना उसे डालेंगे और इसे पाँच मिनट तक हमें पका लेना है। तो जब पाँच मिनट हो जाए तब इसमें कुछ मसालों को ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा यहाँ पे हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे, क्योंकि हमने palak को ऐसे ही पीसा था बिना बॉयल किए हुए, तो इसे पाँच मिनट तक ज़रूर फ्राई कीजिएगा। फिर मसालों में जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है ये, और गरम मसाला भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे अब देखिए palak ये भुनकर तैयार हो चुका है। तब इस यहाँ पे इतने देर भूनने के बाद ना यहाँ पे हम लोग चावल को ऐड कर देंगे। तो चावल को ये डाल के भी हमें दो से तीन मिनट ही पकाना है, ज़्यादा हमें नहीं पकाना है।
तो इसी तरह से हमें इसे भून लेना है। तो यहाँ लगभग हमारा चावल भून चुका है। तो अब इसमें पानी डालेंगे। तो पानी आप दो गिलास यहाँ पे चावल मैंने लिया है। तो जिस भी मेजरमेंट करें ना, उससे दो गिलास के लिए तीन गिलास पानी परफेक्ट होगा। तो उतना ही पानी डालिएगा। तो यहाँ पे paneer को भी मैंने ऐड किया है। Paneer आप बड़े या छोटे, जिस पीस में जितने बड़े साइज़ में आपको पसंद हो आप कट करके डाल सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे पानी को डालेंगे। तो हमारा ये परफेक्टली के भून के चावल तैयार है। तो ये पानी को मैंने मिक्सी जार में ही डाल के डाला है कि जो palak का जो इसमें है सब इसमें आ जाए, जिससे कि ये और भी हेल्दी बन जाए। तो इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है। देखिए कितना अच्छा सा कलर हमारे Palak Paneer राइस में आया है। तो यहाँ पर थोड़ी सी धनिया की पत्तियों को भी डालेंगे बारीक कट करके। तो धनिया की पत्ती को डालने के बाद थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड कीजिएगा, जिससे कि इसका टेस्ट और भी बढ़ जाए। तो अब इसे हम हाई फ्लेम में एक सीटी आने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने नमक अभी डाला है, आप चाहें तो पहले भी डाल सकते हैं, पर मैंने पानी डालने के बाद ही नमक डाला है। नमक बैलेंस में डालेंगे क्योंकि हमने palak में भी डाला था और अंत में ये थोड़ा सा चाट मसाला डाला है, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब अब लास्ट में इस पर एक चम्मच घी डालेंगे। तो यहाँ पर अब कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे हाई फ्लेम पर एक सीटी आने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे ये देखिए एक सीटी लग चुका है, हमारा Palak Paneer राइस बनके बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। देखिए कितने खिले खिले चावल हमारे बने हैं। तो अब चलते हैं रायता बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैंने दही लिया है और इसमें भुना जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी फ्रेश धनिया की पत्तियाँ, एक हरी मिर्च और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च को डाला है और काला नमक डाला है। आप चाहे तो सफ़ेद नमक का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे बॉयल करके मैंने आलू को रखा था, उसे छील के इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो हमारा इजी सा रायता बन के तैयार है। तो Palak Paneer राइस के साथ मैंने रायता और चटनी को सर्व किया है। आप चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं, दही के साथ भी इसे लिया जा सकता है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। And thanks for watching my all viewers.